हाँ तो देखिए, हमारी बात चल रही थी internal Ear के ऊपर एंड internal Ear में भी हमने पूरा का पूरा बोनी labyrinth कवर कर दिया था। एंड इन this video हम आपसे बात करेंगे Membranous Labrinth के पूरे के पूरे थ्योरेटिकल पोर्शन के ऊपर एंड हम पूरी कोशिश करेंगे कि इन चारों पॉइंट को हम इसी वीडियो में कवर कर दें। ओके एंड देखिए, अभी मैं पूरा का पूरा थ्योरेटिकल पोर्शन ही बता रहा हूँ। इसके पहले जितने भी वीडियो आई है internal Ear पर, उसमें मैंने इन तीनों का थ्योरेटिकल पोर्शन ही बताया था। एंड then देखिए, जब हमारा इन दोनों का पूरा का पूरा थ्योरेटिकल पोर्शन कवर हो जाएगा, मतलब कि हमारा ये पूरा का पूरा वन पेज चार्ट ख़त्म हो जाएगा थ्योरेटिकल पोर्शन वाला, इसके बाद हम पूरे के पूरे internal Ear का आपको एक डायग्राम बनाएंगे। मतलब जितने भी डायग्राम बनेंगे सारे के सारे हम आपको डायग्राम बनाएंगे, ताकि जो हमारा ये वन पेज चार्ट है उन डायग्राम्स के थ्रू सारा का सारा क्लियर हो, जो भी हमारे डाउट्स हो वो बिल्कुल भी ना रहें। ओके, तो अब हम आते हैं हमारे internal Ear के थ्योरेटिकल पोर्शन पर। ओके एंड देखिए, एक बात और मेरे हाथ में यहाँ लगी हुई है, तो मुझे पता है कि आप कमेंट्स में पूछोगे कि सर ये क्या हो गया, तो मैं पहले बता दूँ कि आ, मैं जब अभी दिवाली पर घर गया था तो मैं मतलब मम्मी की हेल्प कराने के लिए थोड़ा सब्जी को हिला रहा था, तो गलती से क्या है ये वाला हाथ मेरे कढ़ाई से टच हो गया। ओके, तो उसी की लगी हुई है। ओके, तो अब हम आते हैं थ्योरेटिकल पोर्शन पर। तो सबसे पहले हम बात करते हैं Cochlear duct, या फिर बोल दीजिए स्केला मीडिया, या फिर बोल दीजिए मेम्ब्रेनस कोक्लिया की। हाँ तो हम Cochlear duct की बात करते हैं, तो मैंने यहाँ पर अलग से लिख दिया है। एंड देखिए, Cochlear duct को अगर मैं एक लाइन में समझाऊं तो आप ऐसे बोलना कि हम जो बोनी कोक्लिया होती है उस बोनी कोक्लिया को हम तीन पार्ट में डिवाइड करते हैं, या फिर बोल दीजिए कोक्लिया को हम तीन पैरेलल पार्ट में डिवाइड करते हैं। पैरेलल यानी कि ऐसे अज्यूम कीजिए ये क्या है, पूरी की पूरी कोक्लिया, मतलब ओके, मतलब मैं इस कोइल्ड पोर्शन की बात कर रहा हूँ, ये तो कोक्लिया है। ओके, अब मैं इस इस कोइल्ड पाइप को काट रहा हूँ, काट कर इसका सेक्शन देख रहा हूँ कि काटा तो ऑफकोर्स गोल गोल दिखेगा, क्योंकि ऑफकोर्स पाइप जैसा है, गोल गोल है। एंड इसको फिर हम तीन पार्ट में डिवाइड करते हैं। ये क्या होगी, this is spiral lamina, यहाँ पढ़ा था ना हमने, सॉरी स्पाइरल लेमिना नहीं होगी, ये होगी, हाँ वही होगी ओसियस स्पाइरल लेमिना। तो ये होगी हमारी ओसियस स्पाइरल लेमिना, इससे हमारी बेसिलर मेम्ब्रेन अटैच होती है। ओके, तो इसके थ्रू दो पार्ट में डिवाइड हो गया। एंड एक यहाँ पर एक और झिल्ली मिलती है जिसे बोलते हैं हम राइजिनस झिल्ली, राइजिनस मेम्ब्रेन। तो ऑफ कोर्स हमारी जो कोक्लिया है इसे हम तीन पैरेलल पार्ट, पैरेलल क्यों बोला, क्योंकि यहाँ पर भी तीन, यहाँ पर भी तीन, यहाँ पर भी तीन, पूरी ट्यूब में तीन पार्ट मिलते हैं। तो ऑफ कोर्स एक मतलब साथ साथ चल रहे हैं ना यार, तभी तो तीनों पूरी ट्यूब में मिलेंगे, इसीलिए मैंने बोल दिया पैरेलल। ओके, तो हम पूरी की पूरी कोक्लिया को तीन पार्ट में डिवाइड करते हैं। इसे क्या बोलते हैं, scala vestibuli, scala media, scala tympani. Okay, तो इन तीन पार्ट में से भी जो बीच वाला पार्ट है स्केला मीडिया, इसे ही हम बोलते हैं इसे ही हम बोलते हैं हमारी Cochlear duct. ओके, हम पूरे को Cochlear duct मतलब कोक्लिया के अंदर पूरे को हम Cochlear duct नहीं बोलते हैं, ओनली कोक्लिया के, कोक्लिया को जब हमने तीन पार्ट में डिवाइड किया, इस तीन में से भी जो बीच वाला है स्केला मीडिया, उसे ही हम बोलते हैं Cochlear duct. ओके, तो I hope आप मेरी बात समझ गए होंगे। तो मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ सबसे पहला पॉइंट कि ये क्या होती है, this is blind coiled tube. Okay, of course होनी चाहिए। जब मैंने बोला कि कोक्लिया, कोक्लिया खुद कोइल्ड ट्यूब होती है तो ऑफ कोर्स ये भी कोइल्ड ट्यूब होगी। एंड ब्लाइंड क्यों बोला? ब्लाइंड का मतलब है कि एक इसका एक मुंह बंद है। देखिए पाइप, नॉर्मली ये पाइप है तो इसका ये वाला माउथ भी ओपन होगा, ये वाला माउथ भी ओपन होगा, बट इसमें ये वाला माउथ क्लोज होता है, ओनली वन माउथ ही ओपन होता है। तो इस वाले माउथ के बंद होने के कारण या फिर इस ट्यूब के, इस ट्यूब के ये इस वाला, ये वाला मुंह बंद होने के कारण इसे हम बोलते हैं ब्लाइंड। और देखिए हमने आपको समझाया भी था कि जो टेस्ट ट्यूब है, टेस्ट ट्यूब को ही हम क्या बोल, टेस्ट ट्यूब है, ओके, टेस्ट ट्यूब का एक मुंह बंद होगा ना, मतलब आप इस Cochlear duct को एज ए टेस्ट ट्यूब मान सकते हैं। जैसा हमने आपको बताया था, हमने बोला था ना कि टेस्ट ट्यूब के अंदर क्या होता है, Membranous Labrinth, सॉरी मतलब टेस्ट ट्यूब यानी कि cochlear duct and cochlear duct यानी कि Membranous Labrinth, वही तो है यार। देखिए ना, टेस्ट ट्यूब, टेस्ट ट्यूब यानी कि membranous labyrinth and membranous labyrinth यानी कि Cochlear duct. ओके, तो वही मैं Cochlear duct को टेस्ट ट्यूब से कंपेयर कर रहा हूँ। Okay, and of course cochlear duct के अंदर क्या भरा होगा, एंडोलिम्फ, ईएल यानी कि एंडोलिम्फ। ओके, I hope आप मेरी बात समझ गए होंगे कि मैंने इसे ब्लाइंड कोइल्ड ट्यूब क्यों बोला। एंड सेकंड पार्ट, जब हम इसका, हम इसे ऐसे काटेंगे तो ऑफ कोर्स हमें ये देखिए ट्रायंगुलर जैसी दिख रही है, ये बीच वाली क्या है, this is scala media, scala media. Okay, तो ऑफ कोर्स ये मुझे ऐसे ट्रायंगल जैसी दिख रही है। ओके, तो इसका ये क्या होगा, रूफ, ये क्या होगा, फ्लोर, और ये क्या होगा इसका outer wall, outer wall. Okay, तो रूफ, फ्लोर, आउटर वाल। तो मैं इसी पर पॉइंट लिख रहा हूँ कि जो Cochlear duct है ये हमें ट्रायंगुलर दिखती है क्रॉस सेक्शन पर। तो मैं यहाँ लिख रहा हूँ triangular in cross section, and triangular दिखेगी तो तीन पार्ट हो गए, roof, floor and outer wall. तो मैं आगे कंटिन्यू करता हूँ, रूफ, फ्लोर, आउटर वॉल। अरे यार नीचे हो गया, चलो कोई ना। तो ट्रायंगुलर है तो तीन पार्ट बना दिए। अब हम आते हैं एक एक पार्ट पर। तो रूफ है तो देखिए जो रूफ बनाती है इसे देखिए, इस कोक्लिया को दो चीज़ों ने, एक चीज़ ये हो गई और एक ये डॉटेड चीज़ हो गई, इन दो चीज़ों ने देखिए ना, इन दो लाइनों ने पूरे गोल गोल को तीन पार्ट में डिवाइड कर दिया। स्केला वेस्टिबुलाई सबसे ऊपर, स्केला मीडिया खुद बोल रहा है मीडिया मतलब मिडिल में है, बीच में है, एंड स्केला टिम्पेनी। ओके, तो ऑफ कोर्स ऊपर की एक झिल्ली है, नीचे भी एक झिल्ली है। तो इन दोनों को हम क्या बोलते हैं, ऊपर वाली झिल्ली को बोलते हैं बेसिल सॉरी राइजिनस मेम्ब्रेन। तो रूफ कौन बनाता है, ट्रायंगुलर क्रॉस सेक्शन में जो रूफ ऑफ Cochlear duct है उसे कौन बनाएगा, हमारी राइजिनस मेम्ब्रेन। ओके, तो रूफ कौन बनाती है, राइजिनस मेम्ब्रेन बोल दीजिए या बोल दीजिए वेस्टिबुलर मेम्ब्रेन, दोनों एक ही बात है। एंड जो रूफ है ये किसके प्रेजेंट, मतलब कि ये रूफ है ये किसके बीच प्रेजेंट है, ये हमारे ऊपर वाला क्या है स्केला वेस्टिबुलाई, बीच वाला स्केला मीडिया, नीचे वाला स्केला टिम्पेनी। ओके, तो जो रूफ है या फिर बोल दीजिए राइजिनस मेम्ब्रेन है, ये हमारे scala vestibuli and scala media इन दोनों के बीच प्रेजेंट होती हैं। तो मैं यहाँ पर वही लिख रहा हूँ कि जो ये मेम्ब्रेन है ये प्रेजेंट बिटवीन, ये किन दोनों के बिटवीन होती है, scala vestibuli and scala media. Okay, तो रूफ के लिए हमें इतना ही पढ़ना है। इसके बाद हम आते हैं सेकंड पॉइंट की जो फ्लोर सेकंड पॉइंट है वो है हमारा फ्लोर। फ्लोर तो देखिए फ्लोर ये हमारा बना होता है बेसिलर मेम्ब्रेन से। देखिए ये डॉटेड लाइन है ना, हमने बोला था ना यहाँ पर ओशियस स्पाइरल लेमिना होती है, कोक्लिया में पढ़ाया था आपको, एंड ओशियस स्पाइरल लेमिना से हमारी बेसिलर मेम्ब्रेन अटैच होती है। तो ऑफ कोर्स आप समझ गए होंगे। ओके, तो फ्लोर हमारा बनाती है बेसिलर मेम्ब्रेन, मतलब ऊपर वाली मेम्ब्रेन कौन सी हुई, राइजिनस मेम्ब्रेन, एंड नीचे वाली बेसिलर मेम्ब्रेन। एंड देखिए ऑफ कोर्स ये वाली मेम्ब्रेन किन दोनों के बीच प्रेजेंट होगी, हमारे scala media and scala tympani के बीच। तो स्केला मीडिया एम लिखना है यहाँ पर, scala media and scala tympani के बीच प्रेजेंट होती है ये वाली मेम्ब्रेन। एंड इसका सेकंड पॉइंट कि हमारे हमें देखना है इसके अटैचमेंट कि हमारी बेसिलर मेम्ब्रेन कहाँ से कहाँ अटैच होती है। देखिए ना, एक पॉइंट यहाँ पर इसका अटैच है, एक पॉइंट यहाँ पर अटैच है, तो हमें देखना है कि इधर कहाँ अटैच है, इधर कहाँ अटैच है। तो एक तो आपको पता ही है कि this is attach to osseous spiral lamina, तो मैं यहाँ लिख रहा हूँ अटैचमेंट, तो ए डबल टी मतलब मैं बता रहा हूँ बेसिलर मेम्ब्रेन के अटैचमेंट। तो ये अटैच होती है osseous spiral lamina A L. एक स्क्रू दिखाया था ना आपको, स्क्रू, स्क्रू में जो चूड़ियाँ दिखाई थी उसे ही बोलते हैं हम osseous spiral lamina. Of course हाँ, तो देखिए सॉरी यार, मैंने क्या है ये गलती से काट दिया है, ये एकदम सही लिख रखा है। ओके, ए डबल टी मतलब अटैचमेंट, एंड यहाँ पर क्या लिख रखा है मैंने, ओसियस स्पाइरल लेमिना। तो जो बेसिलर मेम्ब्रेन है वो हमारे ओसिलर स्पाइरल लेमिना जो कि इस साइड होता है उससे अटैच होती है, एंड इस साइड किससे अटैच होती है, ये इस साइड अटैच होती है हमारे स्पाइरल लिगामेंट से। अब देखिए इसे स्पाइरल लिगामेंट क्यों बोला, देखिए मैंने बोला कि जो ओसियस स्पाइरल लेमिना है ये खुद कोइल्ड होता है, कोक्लिया कोइल्ड है तो of course osseous spiral lamina भी कोइल्ड होगा, एंड अगर ओसियस स्पाइरल लेमिना भी कोइल्ड होगा तो ऑफ कोर्स इसके जस्ट दूसरा मतलब इसके जस्ट अगेंस्ट यहाँ पर जो भी लिगामेंट होगा वो भी कोइल्ड होगा, क्योंकि यार इसी के पैरेलल तो चलेंगे सब कुछ। ओके, तो इसीलिए कोइल्ड है, स्पाइरल है, तभी हमने बोला उसे स्पाइरल लिगामेंट। तो हमारी जो बेसिलर मेम्ब्रेन है वो अटैच होती है osseous spiral lamina to spiral ligament. I hope आप समझ गए होंगे कि स्पाइरल लिगामेंट क्यों बोला है सब, क्योंकि सब कुछ कोइल्ड है, कोक्लिया के लिए सब कुछ कोइल्ड है, स्पाइरल लिगामेंट। ओके, एंड देखिए इसको सही कर लेना, मैंने गलती से काट दिया ये attachment osseous spiral lamina to spiral ligament. तो यहाँ पर होगी हमारी osseous spiral lamina. Okay, and इधर क्या होगी, इधर होगी हमारा स्पाइरल लिगामेंट। देखिए मैं ये वाला डायग्राम थोड़ा रफली बना रहा हूँ, एक हम ढंग का डायग्राम ड्रॉ करेंगे इसका पूरे के पूरे internal Ear का। ओके, अभी आप बस थ्योरी पर फोकस करो। ओके, तो ये हो गया। उसके बाद देखिए थर्ड पॉइंट, हाँ तो हमारा बेसिलर मेम्ब्रेन के तीसरा पॉइंट क्या होगा कि जो हमारी ऑर्गन ऑफ कोर्टी है वो इसी के ऊपर प्रेजेंट होते हैं। तो मैं यहाँ लिख रहा हूँ ऑर्गन ऑफ कोर्टी प्रेजेंट, क्योंकि आपको पता होगा ना कि जो कोक्लिया है this is for hearing, and ये दोनों क्या होते हैं, this is for balance. आपने सुना होगा ना कान जो हमारे ईयर है वो सुन सुनने का काम भी करते हैं और वो बॉडी को बैलेंस करने का काम भी करते हैं। तो कोक्लिया एंड ये Cochlear duct, इन दोनों ऑफ कोर्स कोक्लिया के अंदर ही तो Cochlear duct होगी, तो ये दोनों के दोनों this is for hearing organs, सुनने का काम करते हैं। ओके, हियरिंग ऑर्गन तो ऐसे तो उसको बोलते हैं, I mean organ of Corti को, तो ये दोनों this is the both are for hearing and vestibule and semicircular canal. Of course ये दोनों क्या करेंगे, बैलेंस का। तो of course saccule and utricle ये दोनों भी कहाँ होते हैं, वेस्टिब्यूल के अंदर। तो ये दोनों ये दोनों किसका काम करेंगे, मतलब one two three four, one two three four, ये चारों किसका काम करते हैं, हमारे बैलेंस का, बॉडी के बैलेंस का। I hope आप समझ गए होंगे। तो मैंने बोला कि जो बेसिलर मेम्ब्रेन का तीसरा पॉइंट होगा कि हमारे organ of Corti basilar membrane पर ही प्रेजेंट होते हैं। तो यहाँ लिख रहा हूँ मैं ऑर्गन प्रेजेंट। ओके, तो मैंने यहाँ पर ये तीन पॉइंट लिखे हैं। कौन कौन से थ्री पॉइंट? फर्स्ट पॉइंट ये वाला हो गया, सेकंड पॉइंट इसका अटैचमेंट हो गया, थर्ड पॉइंट हो गया ये वाला। ओके, तो these are the three point four basilar membrane. तो एंड बेसिलर मेम्ब्रेन कहाँ होती है, floor of cochlear duct. Okay, इतनी बात हो गई। अब हम आते हैं outer wall of cochlear duct. हाँ तो देखिए मैंने यहाँ पर लिख रखा है कि जो आउटर वाल होती है वो होती है बोनी, मतलब बोन की बनी होती है। और आपको पता ही होगा मैंने बोला कि यार कोक्लिया ऑफ कोर्स ये पूरा गोला क्या है, कोक्लिया, एंड कोक्लिया मतलब बोनी labyrinth, मतलब कोक्लिया बोन की बनी है, मतलब ये पूरा का पूरा गोला किसका बना है, बोन का। तो ऑफ कोर्स इस गोले का पार्ट ही तो आउटर वाल है।
स्केला सॉरी स्केला मीडिया में या फिर बोल दीजिए Cochlear duct में जो हमारी आउटर वाल है वो इस गोले का ही तो पार्ट है, इस गोले का पार्ट है मतलब कोक्लिया का पार्ट है, कोक्लिया का पार्ट है मतलब बोन का पार्ट है। तो ऑफकोर्स आउटर वाल हमारी बोनी होगी। एंड देखिए इसके बाद हमें टोटल तीन चीज़ें पढ़नी होती है आउटर वाल में, outer wall of cochlear duct के अंदर तीन चीज़ें क्या देखिए, आउटर वाल एक बात तो ये होगी कि ये बोनी होती है, पहली बात ख़त्म। उसके बाद हमें इसके अंदर दो चीज़ें और देखनी होती है एंड वो दोनों चीज़ें हमारे आउटर वाल के अंदर की साइड प्रेजेंट होती है। अंदर के साइड यानी कि देखिए मैंने आउटर वाल काली काली बाहर की साइड है, उसके बाद मैंने इस वाले हाईलाइटर से यहाँ पर टिक कर रखा है, ओके। एंड उसके बाद मैंने इस ग्रीन वाले हाईलाइटर से एक बार फिर टिक कर रखा है, मतलब कि काली एंड इस बात मतलब तीन चीज़ें हो गई ना, एक तो काले पेन से हो गई, उसके बाद मैंने इस वाले से कर रखा है, इसके बाद इस वाले से कर रखा है। तो ये तीन चीज़ें कहाँ पर पढ़नी होती है हमें, काली, ये वाली और ये वाली, ये पढ़नी होती है outer wall of cochlear duct के अंदर। तो ऑफकोर्स एक वाली बात कर ली कि बोन की बनी होती है। अब दो चीज़ें क्या हैं, तो दो चीज़ों में से सबसे पहले मैं बात कर रहा हूँ स्पाइरल लिगामेंट की। मैं उसी स्पाइरल लिगामेंट की बात कर रहा हूँ जो मैंने यहाँ पर लिखा था, जिससे हमारी बेसिलर मेम्ब्रेन अटैच होती है। तो पहली होगी spiral ligament, and spiral ligament पूरा नहीं होता है, उसका ओनली अपर पार्ट होता है। तो पहला लिख रहा हूँ मैं स्पाइरल लिगामेंट। एंड जो दूसरी चीज़ होती है वो होती है हमारा स्ट्रिया वेस्कुलरिस। तो ये दोनों चीज़ें कहाँ प्रेजेंट होती है हमारे, मतलब ये तीनों चीज़ें बोन की बनी होती है एंड ये एंड ये, ये तीनों चीज़ें कहाँ पढ़ते हैं हम, outer wall of cochlear duct. And spiral ligament मैंने बोला ये पूरा नहीं होता है, ओनली इसका अपर पार्ट होता है। देखिए मैं इसका एक डायग्राम ड्रॉ करूंगा बाद में, जब हमारा पूरा का पूरा ये वन पेज चार्ट का थ्योरेटिकल पोर्शन कवर हो जाएगा, इसके बाद हम डायग्राम्स ड्रॉ करेंगे पूरे के पूरे internal Ear के, ताकि आपको इस चार्ट की थ्योरी और भी अच्छे ढंग से समझ आए। ओके, तो थोड़ा वेट कर लेना, अभी आप बस थ्योरी थ्योरी लिख लो एंड थ्योरी लिख के अपनी पूरी थ्योरी को इस तरह से एक पेज के अंदर ले आओ। ओके, ताकि फिर हमें डायग्राम में ज़्यादा प्रॉब्लम ना आए, इसके ent वाले क्लिनिकल पोर्शन में ज़्यादा प्रॉब्लम ना आए। ओके, ये हो गया। एंड उसके बाद देखिए मैं यहाँ पर स्ट्रिया वेस्कुलरिस इसके लिए कुछ पॉइंट्स लिखूंगा। वो क्या कि ऑफ कोर्स स्ट्रिया वेस्कुलरिस है, नाम से पता लग रहा है, वेस्कुलरिस मतलब वेस्कुलर, मतलब इसके पास वेस्कुलर एपिथेलियम प्रेजेंट होती है। तो मैं इसी को आगे कंटिन्यू कर रहा हूँ, vascular epithelium present, vascular short में लिखा मैंने vascular epithelium present. Okay, and vascular epithelium present होगी तो ऑफ कोर्स ये कोई ना कोई चीज़ बनाएगी। एंड क्या बनाती है ये, ये बनाती है हमारा एंडोलिम्फ। क्योंकि मैंने बोला Cochlear duct, Cochlear duct यानी कि test tube, and test tube के अंदर क्या भरा होता है, एंडोलिम्फ, एंडोलिम्फ। ओके, तो ऑफ कोर्स क्या बनाएगी ये, वेस्कुलर एपिथेलियम प्रोड्यूस एंडोलिम्फ।
देखिए चीज़ें बड़ी सिंपल होती है, अगर हम स्टेप वाइज समझे ना तो मज़ा आ जाता है। ओके, इसलिए मैं बोल रहा हूँ आप पूरा का पूरा वन पेज चार्ट बनाना, उसके बाद आप कोई से भी बुक पढ़ लेना, आपको मतलब इतना मज़ा आएगा कि यार बिल्कुल सिंपल चीज़ें थी। ओके, तो प्रोड्यूस एंडोलिम्फ, मैं शॉर्ट में लिख दिया ई एंडो मतलब एंडो एंड एल वाई मतलब लिम्फ। ओके, ये हो गया। उसके बाद देखिए ये हमारा पूरा का पूरा जगह काम हो गया। उसके बाद मैं ऑर्गन ऑफ कोर्टी की बात करता हूँ। देखिए ये भी एक सेपरेट टॉपिक है, जब आप ent में पढ़ोगे तो सेपरेट टॉपिक है। ओके, एंड देखिए आप ऑर्गन ऑफ कोर्टी के बहुत सारे पार्ट्स पढ़ते हो, लाइक इसमें टनल होती है, तो मैं अभी बस नाम लिख रहा हूँ कि आपको आइडिया लग जाए कि हाँ यार ऑर्गन ऑफ कोर्टी के भी कोई पार्ट्स होते हैं। तो T U double N E L है, इसमें हेयर सेल होती है। हेयर सेल भी टू टाइप की होती है, inner hair cell, inner hair cell और आउटर हेयर सेल। तो hair cell C E double L, और दो टाइप की होती है, इनर हेयर सेल और आउटर, मतलब अंदर वाली और बाहर वाली। एच सी मतलब hair cell, okay, H C हो गया ना। एंड इसका तीसरा पार्ट क्या होता है, सपोर्टिंग सेल्स, लाइक आप पढ़ते हो डाइटर सेल्स। ओके, तो सपोर्टिंग में क्या पढ़ोगे, डाइटर सेल, और भी होती है डाइटर्स, आप मोस्ट कॉमन नेम है जो पढ़ते हो। Supporting S U double P O R. And जो लास्ट एंड फाइनल होगा वो होगा tectorial membrane, tectorial membrane. Okay, तो these are the four part of organ of Corti. Okay, and देखिए फिर मैं बोल रहा हूँ ये बिल्कुल सिंपल है, रटने का कुछ नहीं है। अभी हम डायग्राम बनाएंगे पूरी थ्योरी के बाद, बिल्कुल एकदम कॉन्सेप्चुअल हो जाएगा, आपको दोबारा पढ़ने की जरूरत ही नहीं है। ओके, आपको बस डायग्राम दिमाग में रखना है या फिर आप इस मॉडल को दिमाग में रखना है आपको, और सब कुछ एकदम फिनिश। ओके, इसके बाद हम अब हम अब हम बात करते हैं आपसे Saccule एंड Utricle के ऊपर।